Hello friends, Madhvi Academy 2.0 पर आपका स्वागत है। तो मैं आपको काव्य के अंतर्गत इंपॉर्टेंट व्याख्या करा रही थी, जो कि class 10 के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये लास्ट है, 6 मार्क्स आपके सिक्योर हो जाएंगे। गद्य के मैंने आपको ट्रिक बताई दी है पूरी चारों चैप्टर की, और काव्य की भी बता दी है सारी। इसकी भी आपको बता दूँ कैसे आप पहचानोगे। और आपको अगर कोई व्याख्या बड़ी लग रही है तो आपको, जैसे मैंने तुलसीदास की बताई थी, तो आपको क्या करना है, पूरी व्याख्या नहीं पढ़नी है, बस क्वेश्चन आंसर रीड कर लो, आपको वहाँ पे आंसर आ जाएगा डेफिनेटली। अब ये भी मेवाड़ केसरी महाराणा प्रताप के बारे में बताया गया, आप कैसे पहचानेंगे, आपको पता कैसे चलेगा? अगर उसने पूछ लिया मेवाड़ केसरी किसे बोला गया, तो महाराणा प्रताप को बोला गया, ठीक है। तो आपको क्या करना है, घबराना नहीं है, बस जितनी भी व्याख्या मैं आपको रीड करवा रही हूँ यहाँ पे, बस आपको ध्यान से सुनना है, कुछ भी लिखना नहीं, कुछ भी नोट्स मत बनाओ, बस आप ध्यान से सुन लो। उसके बाद आप देखेंगे क्वेश्चन मैं पूछूंगी यहाँ पे, इसलिए आप आंसर दे लेंगे, ठीक है। तो आपको पढ़ना जरूर है, क्योंकि यहाँ से आपके एमसीक्यू भी तैयार होंगे और 6 मार्क्स तो हो ही रहे, ठीक है। कोई भी चीज़ अगर आपने कभी ना कभी रीड की तो एग्जाम में याद आ जाएगा, अगर आपने बिल्कुल नहीं पढ़ा तो बिल्कुल याद नहीं आएगा। तो देखो, haldighati shyamnarayan pandey की कविता है और ये वीर रस के कवि हैं, इसमें युद्ध की बातें हैं ना। तो पूछा गया था एमसीक्यू प्री बोर्ड में कि किस रस के कवि हैं, तो ये वीर रस के। क्लियर। और चैनल पे पूरी तैयारी करवा दी है मैंने, बस इसके बाद मैं आपको हिंदी का मास्टर वीडियो प्रोवाइड करवाऊंगी। बाकी ग्रामर एमसीक्यू आपको करवाई रही हूँ ट्रिक से, तो देख लीजिएगा। इंग्लिश पूरा करवाई दिया है, साइंस के कुछ टॉपिक रह गए हैं, बायोलॉजी के करवा दूंगी। तो मेवाड़ केसरी देख रहा, केवल रण का ना तमाशा था, ये दौड़ दौड़ करता था रण, वह मान रक्त का प्यासा था। तो मान यहाँ पे पता क्या बोला गया, अभिमान वाला नहीं है मान, यहाँ पे मान सिंह अकबर का सेनापति है, उनके रक्त के प्यासे थे कौन, मेवाड़ केसरी मतलब महाराणा प्रताप। ध्यान से बस सुन लो, आप इजली कर लेंगे। तो ये दौड़ दौड़ कर क्या युद्ध कर रहे थे और किसके रक्त के प्यासे थे, मान सिंह के। क्यों? क्योंकि मान सिंह ने इनको धोखा दिया था, पहले इनकी साइड थे फिर ये अकबर की साइड हो जाते हैं। ये अकबर का सेनापति था मान सिंह। तो पूछ रहे कि अकबर के सेनापति का नाम क्या था, तो मान सिंह, ठीक है। चढ़कर चेतक, चेतक कौन है पूछ सकता है, तो इनके घोड़े का नाम है, बचपन में आपने कविता पढ़ी होगी। उसके बाद सेना रखवाली था, मतलब चेतक पर घूम घूम कर सेना की रखवाली कर रहे थे। महामृत्यु को साथ ले प्रत्यक्ष कपाली था, कपाली की संज्ञा दी गई है शिव की, ठीक है, इनको, क्योंकि इन्हें बिल्कुल भी मृत्यु का डर नहीं था। चढ़ चेतक पर तलवार उठा, चेतक पर चढ़कर तलवार उठा के रखता था भूतल पानी को, राणा प्रताप सिर काट काट करता था सफल जवानी को, मतलब सिर काटते जा रहे थे वो अकबर के, जो भी कौन थी सेना थी उनके। तो ये आप इजीली पहचान लेंगे, चेतक आ गया, रण आ गया, मेवाड़ आ गया, तो कौन सी हो गई ये, haldighati. और कवि कौन है, श्यामनारायण पांडे, ठीक है। अब फटाफट से क्या ये हिंदी में व्याख्या है जो मैंने आपको वर्ड समझा दिया, इजीली आप कर लेंगे।
ये वीर रस के कवि मैंने आपको बता दिया। मुगल सम्राट के बीच यहाँ पे haldighati का युद्ध का वर्णन किया है, अकबर के बीच का, ठीक है। इस युद्ध में मेवाड़ राज का वह सिंह अर्थात महाराणा प्रताप युद्ध के विकराल दृश्यों को, अब देखो इतना सारा कुछ नहीं करना आपको, बस मैंने आपको जो स्टोरी बताई वही आपको अच्छे से याद रखनी है। तमाशा बनकर या खेल समझकर नहीं देख रहे थे, पूरे जोश और उत्साह के साथ युद्ध में अपना पूर्व अपूर्व शौर्य दिखा रहे थे। काव्य में क्या तो थोड़ा बढ़ा चढ़ा के लिखना पड़ता है, पर अब व्याख्या तो आएगी नहीं तो आपको टेंशन नहीं लेनी, बस आंसर देने हैं। देखो अकबर के प्रति था, अकबर के प्रधान सेनापति मान सिंह के प्रति उनमें ज़्यादा क्रोध था महाराणा प्रताप को। घोड़े का नाम चेतक था, ये मैंने आपको सब समझा दिया है, कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। कफन बाँध रखा था, मतलब मृत्यु का डर नहीं था। तलवार लेके वो बढ़ रहे थे और चेतक, ये लाइन एक्स्ट्रा यहाँ पे लिखी हुई है, महाराणा प्रताप का सबसे अश्व मतलब घोड़ा था, सवार होकर ये दुश्मनों का कलेजा हिलाने वाली चमचमाती तलवार लिए थे। करता था भूतल पानी को, तो यहाँ पे ये लगा पृथ्वी का धरातल और गहरी नदियाँ भी समान थे, जल थल दोनों पर दौड़ जाते थे वो। उसके बाद अकबर के सैनिकों के शीश काट कर ढेर लगा रहे थे। अपने इस प्रताप पर अद्भुत शौर्य का प्रदर्शन करते हुए अपने जवानी को क्या सार्थक सिद्ध कर रहे थे। कौन? महाराणा प्रताप। एक बड़ा आपको और याद रखना है यहाँ पे, साचा शिव, शिव से यहाँ पे कंपेयर किया गया था, कपाली जो बोला गया ना उस शिव से यहाँ पे कंपेयर कर दिया गया, भयानक रूप था इनका शिव की तरह, तो इसलिए बस एक क्वेश्चन ये ध्यान रखना है। अब देखो यहाँ पे सबसे पहले संदर्भ, संदर्भ आप लिख ही लेंगे, बहुत बार बता चुके मैं आपको। मेवाड़ केसरी किसे कहा गया है और वो क्या कर रहा था, युद्ध कर रहे थे मेवाड़, और किसे बोला गया? महाराणा प्रताप को। माँ से मेवाड़, माँ से महाराणा प्रताप। किसके विरुद्ध युद्ध कर रहे थे ये? तो कहानी मैंने आपको बताई है किसके विरुद्ध, अकबर के विरुद्ध। बस आपको सुन के याद हो गया होगा इजली, आप नोट्स भी नहीं बनाएंगे तब भी आप इजली आंसर दे लेंगे। महाराणा प्रताप के रौद्र रूप को किसके माध्यम से दर्शाया गया है, ठीक है। अब फटाफट से इनके आंसर देख लेते हैं। तो संदर्भ में आप लिख देंगे काव्यखंड में संकलित श्याम नारायण पांडे की कविता haldighati से लिया गया है, और एग्जाम में आपको चैप्टर का नाम अलग कलर से मेंशन करना है और राइटर का नाम भी है, यहाँ पे पोइट है ये कवि। और महाराणा प्रताप किसे बोला था? मेवाड़ केसरी को बोला गया था, और वो haldighati के मैदान के चारों ओर दौड़ दौड़ कर क्या कर रहे थे? युद्ध कर रहे थे। क्वेश्चन आता है ना, क्या कर रहे थे। तीसरा, किसके विरुद्ध कर रहे थे? तो आप सिंपल सा लिख दें, अकबर के विरुद्ध युद्ध कर रहे थे, ठीक है। और अकबर के सेनापति मानसिंह वहाँ पे था, ये इजली एक्स्ट्रा बढ़ा के लिख दिया गया यहाँ पे। और रौद्र रूप किसके माध्यम से दर्शाया गया यहाँ पे? शिव के कपाली स्वरूप के माध्यम से। तो आप इजली कर लेंगे, आपको देखने में बड़ी लग रही होगी पर आप, आपको इजी लगेगी, ठीक है। स्टोरी एक बार समझ में आ गई ना तो कर लेंगे। एक क्वेश्चन रेखांकित का पूछा था, जितनी अंडरलाइन हो वही आपको लिख देनी है। मैंने इजीली आपको समझा दिया, आप इजीली कर लेंगे, वर्ड का मीन्स बता दिया आपको।
सेकंड है इनकी ये सेना नायक राणा, राणा आ गया, रण आ गया, रणभूमि, मेवाड़ भी आ गया तो आप इजीली पहचान लेंगे। haldighati है और ये किसकी है? श्याम नारायण पांडे की है। घोड़े चेतक, ठीक है। अब हिंदी क्या है? सेना नायक राणा के भी रण देख देख कर, मतलब जो सेना नायक महाराणा प्रताप थे इनकी जोश को देखकर जो मेवाड़ के सिपाही थे ना इनके, वो भी दूने और तिगुने उत्साह के साथ लड़ने लगे थे, ठीक है। इसी तरह से आपको इजीली वहाँ पे लिख देना है। रेखांकित का मतलब होता है जहाँ पे अंडरलाइन हो उतनी लाइन्स का आपको मीन्स देना है। छड़ मार दिया कर कोड़े से रड़ किया उतर कर घोड़े, मतलब एक पल में मार देते थे कोड़े से, कभी उतर जाते थे घोड़े से, कभी चढ़ जाते थे घोड़े के ऊपर। तो इस तरीके से ये दौड़ दौड़ के युद्ध कर रहे थे, राणा रण कौशल दिखा रहे थे, ठीक है। उतर कर घोड़े से कभी उतर जाते थे, कभी चढ़ जाते। चढ़ भीषण हलचल, मतलब पता नहीं चलता था कि कब क्या कर रहे हैं वो, एक तरह से हलचल मचा रखी थी उन्होंने। तलवार बढ़ती जा रही थी उनको, उनकी क्या सिर काटने में लगे हुए थे वो। शोर रक्त पीने का ये रणचंडी जीप प्रसार बढ़ी, रणचंडी से यहाँ पे बोला गया रणचंडी जीप प्रसार बढ़ी। अब देखो वहाँ पे कपाली, यहाँ पे रणचंडी, ठीक है, और राणा आ ही गया। तब देखो फटाफट से व्याख्या एक बार देख लेते हैं। शौर्ययुक्त प्रचंडता को देख उधर मेवाड़ राज्य की सेना के सैनिक भी युद्ध की भीषणता अपने प्राणों को भी परवाह न करके कई गुना अधिक जोश से भरे हुए, दूने तीन ने लिखा था ना, शत्रुओं पर प्रहार करके संहार उनका कर रहे थे। उधर युद्ध में विकराल होते जा रहे थे कौन? महाराणा प्रताप। शत्रुओं को मार रहे थे, सबको डरा रहे थे। तलवार जिधर भी बढ़ती उधर दुश्मन भय से कांप उठता था, ठीक है। अब यहाँ से जो क्वेश्चन बनेगा वो ये रहा, देखो ये रणचंडी ही अपनी जीभ को बाहर निकाल ले, दुश्मन का रक्तपान करने को व्याकुल है, इसलिए इनकी तलवार नहीं, तलवार को किससे कंपेयर किया? रणचंडी से, ठीक है। ही अपनी जीभ बाहर निकाले दुश्मन का रक्तपान करने को व्याकुल हो, उस तरीके से इनकी तलवार आगे बढ़ रही थी। अब देखो क्वेश्चन फटाफट से। फर्स्ट क्वेश्चन है इसका, महाराणा प्रताप के अद्भुत शौर्य का उनकी सेना पर क्या प्रभाव पड़ा था? वो भी उत्साह के साथ लड़ने लगे थे। राणा के रण कौशल में कवि ने उनकी प्रतिभा की ओर संकेत किया है, तो कौन सी प्रतिभा थी वो आपको बतानी। रणचंडी से किसकी तुलना की गई है और रेखांकित इनकी व्याख्या जहां से आ जाए आप इजली बना के लिख देंगे। तो इनके शौर्य की सेना पर क्या प्रभाव था? अपने स्वामी को वीरतापूर्वक लड़ते देखकर उनकी सेना के सभी सेनापति और सैनिक दूने तिगुने उत्साह से युद्ध करने लगे थे, ठीक है, लिख देंगे। उसके बाद रण कौशल के बारे में पूछा गया था तो उनकी स्फूर्ति और साहस की ओर संकेत किया गया, ये है, ठीक है। साहस की ओर बताया गया यहाँ पे, कब घोड़े से चढ़कर युद्ध करते थे, कब उतर कर युद्ध करने लगते थे, ये निश्चय करना कठिन था। ये इतना नहीं लिखोगे आप, इतना ही कर दीजिएगा, इसमें बहुत है, सफिशियंट है, इजी है वैसे, आप लिख भी सकते हैं। रणचंडी से, रणचंडी से महाराणा प्रताप की तलवार की तुलना की गई है, किसकी? तलवार की। उस वाले में कपाली शिव से वहाँ पे बोला गया था, ठीक है, यहाँ पे तलवार से की गई है। तो ये हो गए क्वेश्चन कंप्लीट।
अब ईजिली आप कर लेंगे स्टार्टिंग के चार चैप्टर, वहाँ से डेफिनेटली आपको एक व्याख्या मिलेगी और लास्ट के जो चार चैप्टर मैंने आपको करवाए यहाँ से एक मिलेगी। दोनों हंड्रेड परसेंट आपके फंस जाएंगे। फिर आपको जो अच्छी लगे वो एग्जाम में कर लीजिएगा। जितना उसके वीडियो को शेयर कीजिए। एक नंबर का पूरा मैं आपको तैयार करवा रही हूँ, देखना पेपर में आपको डिक्टो यही क्वेश्चन मिलने वाले हैं। बस आपको वीडियो शेयर करना है और पूरा रिवीजन करते जाना जो मैं करवाती जा रही हूँ। Thank you so much.